अच्छा, इसी वजह से ना मैं पास आउट के बैच पढ़ाना पसंद करता हूं, सारे पास आउट में ही पढ़ाता हूं। क्यों? क्योंकि वो पढ़ने आते हैं। उसका रीजन है, उनको एक बार धक्का लगा, लग चुका होता है कि आईआईटी कितना टफ है, आईआईटी कितना टफ है, तो उनको एक बार धक्का लग चुका होता है आईआईटी का। और जब एक बार धक्का किसी को आईआईटी का लग जाता है ना, तो वो सिर्फ शांति से पढ़ाई करता है, क्योंकि उसको पता है कि इससे सिलेक्शन होगा, इससे सिलेक्शन होगा, जो मैं बातें करूंगा उससे सिलेक्शन नहीं होगा, सिलेक्शन इससे होगा। तो वो इतना स्मूथ और शांति से पढ़ता है कि वो कुछ नहीं करता, सिर्फ पढ़ाई पे ध्यान देता है। और ये जितनी लफंडरी है ये सिर्फ इलेवेंथ और ट्वेल्थ वाले ज्यादा करते हैं। उसका रीजन है क्योंकि उन्होंने अभी पेपर तो दिया नहीं है, जिस दिन पेपर देंगे ना उस दिन धुआं छोड़ देंगे। क्यों? उनको पता चलेगा अच्छा पेपर का लेवल ये होता है, पेपर का लेवल ये होता है, तो चुप्पे चाप आंख कान नीचे करके सिर्फ पढ़ाई कर रहे होंगे और कुछ दूसरा काम करने का टाइम नहीं मिलेगा उनको। तो एक बार पेपर दे लो और फिर आराम से मस्ती से आओ। हम चाहते हैं कि तुम एक बार पेपर दो उसी में सेलेक्ट हो जाओ, दोबारा पेपर देने का नौबत ना आए। मगर नहीं, उनका मन है कि हम 10-12 बार पेपर देंगे सर, हम थोड़ी सुधरेंगे, हमें इस बार पेपर दे के नहीं होने देना है, और जब नहीं होगा तब हमारे पास आसमान गिरेगा, तब हम फिर से प्रिपरेशन करेंगे। आप सर कहां हमें पहली बार में सेलेक्ट करा रहे हो? हम पहली बार में सेलेक्ट होने वाले लोग ही नहीं है, आप जबरदस्ती सेलेक्ट करा रहे हो। उनका कहना है कि सर हम पहली बार में सेलेक्ट होने वाले लोग ही नहीं, आप जबरदस्ती सेलेक्ट करा रहे हो पहली बार में। हम तो बाद में सेलेक्ट होंगे, जब पेपर देंगे और पेपर में कुछ कर नहीं पाएंगे तब। तो यार ध्यान दो, फ्यूचर बहुत टफ बना, फ्यूचर बनाना बहुत टफ काम होता है, तो उस पर फोकस रखिए। अब देखो बच्चों, ये देखो पिछले साल आईआईटी में क्वेश्चन आया है, ये देखिए। अब देखिएगा इस क्वेश्चन को।